हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। आइए आज आपका नया अध्याय निर्देशांक ज्यामिति आरंभ करते हैं। इस पाठ में हम पढ़ेंगे दूरी सूत्र, विभाजन सूत्र एवं त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना। बच्चों, आप पढ़ चुके हैं कि एक तल पर किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने के लिए हमें निर्देशांक अक्षों के एक युग्म की आवश्यकता होती है। किसी बिंदु की y अक्ष की दूरी उस बिंदु का x निर्देशांक का भुज, जिसको एब्सिसा कहते हैं, कहलाती है। किसी बिंदु की x अक्ष की दूरी उस बिंदु का y निर्देशांक या कोटि ऑर्डिनेट कहलाती है। X अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक x शून्य के रूप के होते हैं तथा y अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक शून्य y के रूप में होते हैं। साथ ही आप यह भी देख चुके हैं कि ax plus B Y plus C बराबर शून्य, जहाँ a और b एक साथ शून्य ना हो, के रूप की दो चरों वाली एक समीकरण को जब आलेखीय रूप में निरूपित करते हैं तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है। साथ ही आप देख चुके हैं कि y बराबर ax की घात दो प्लस बी एक्स प्लस सी, जहाँ a शून्य नहीं है, का आलेख एक परवलय, जिसको पैराबोला कहते हैं, वो होता है। वस्तुतः आकृतियों की ज्यामिति का अध्ययन करने के लिए निर्देशांक ज्यामिति, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री एक बीजीय साधन अलजेब्रिक टूल के रूप में विकसित की गई है। यह बीजगणित का प्रयोग करके ज्यामिति का अध्ययन करने में सहायता करती है तथा बीजगणित को ज्यामिति द्वारा समझने में भी सहायक होती है। इसी कारण निर्देशांक ज्यामिति के विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक अनुप्रयोग हैं, जैसे भौतिकी, इंजीनियरिंग, समुद्री परिवहन या नौगमन, जिसको हम नेविगेशन कहते हैं, भूकंप शास्त्र संबंधी सेस्मोलॉजी और कला। इस अध्याय में आप ये सीखेंगे कि दो बिंदुओं जिनके निर्देशांक दिए हुए हों के बीच की दूरी किस प्रकार ज्ञात की जाती है।
तथा तीन दिए हुए बिंदुओं से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल किस प्रकार निकालते हैं, ये भी हम सीखेंगे। आप इसका भी अध्ययन करेंगे कि दिए हुए दो बिंदुओं को मिलाने से बने रेखाखंड का एक दिए हुए अनुपात में विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक किस प्रकार प्राप्त किए जाते हैं, उनका भी आप ज्ञान प्राप्त करेंगे। आइए अब पढ़ते हैं हम हम दूरी सूत्र के बारे में। दूरी सूत्र हम कैसे प्राप्त करते हैं? आइए अब किन्हीं दो बिंदुओं P x1 y1 और Q x2 y2 के बीच की दूरी ज्ञात करें। X अक्ष पर लंब PR और QS खींचिए। P से QS पर एक लंब खींचिए जो उसे T पर प्रतिच्छेद करे इस प्रकार। देखिए यहाँ पे P और Q दो बिंदु हैं, x1 y1 और x2 y2। यहाँ से देखिए ये हमने एक लंब खींचा इस प्रकार और हमने देखा OR बराबर है x1, ये ये बराबर है x1 और OS बराबर है x2। अतः RS कितना हो गया x2 minus x one जो PT के बराबर है। साथ ही SQ बराबर है y2 और ST बराबर है PR जो बराबर है y1। अतः QT बराबर है y2 minus y one. अब त्रिभुज PTQ में पाइथागोरस प्रमेय के प्रयोग से हमें प्राप्त होता है, देखिए PQ का वर्ग बराबर PT का वर्ग जमा QT का वर्ग। ये हमने देखा था x2 minus x one के बराबर है तो इसलिए इसका वर्ग लिया plus y2 minus y one का वर्ग। अतः PQ बराबर हुआ वर्गमूल x2 minus x one का वर्ग जमा y2 minus y one का वर्ग। ध्यान दें कि चूंकि दूरी सदैव ऋणेतर होती है, हम केवल धनात्मक वर्गमूल लेते हैं। अतः P x1 y1 और Q x2 y2 के बिंदुओं के बीच की दूरी है PQ बराबर वर्गमूल x2 minus x one का वर्ग जमा y2 minus y one का वर्ग, जो दूरी सूत्र या डिस्टेंस फॉर्मूला कहलाता है। आइए प्रश्नावली सात दशमलव एक। पहला प्रश्न है, बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। बिंदु हैं दो तीन और चार एक। दूरी सूत्र है ए बी बराबर वर्गमूल x2 two minus x one का वर्ग जमा y2 two minus y one का वर्ग। हमने यहाँ पे माना है a x one y one को दो तीन और b x two y two को चार एक, ठीक है। इसमें हमने यहाँ पे इनके मान रखे हैं।
वर्गमूल x2 two minus x one का वर्ग, देखिए चार माइनस दो का वर्ग जमा एक माइनस तीन का वर्ग, जो बराबर होगा दो का वर्ग प्लस माइनस दो का वर्ग, और इसका वर्गमूल निकालने पर हमें प्राप्त होगा चार प्लस चार जो बराबर है वर्गमूल आठ, और इसको हम हल करके लिख सकते हैं ए बी बराबर दो वर्गमूल दो इकाई। ठीक है बच्चों, आइए अगला भाग करते हैं। ए बी और माइनस ए माइनस बी, दूरी सूत्र हमारे पास है ए बी बराबर वर्गमूल x two minus x one का वर्ग जमा y two minus y one का वर्ग। यहाँ पे हमने माना है a x one y one को ए बी और b x two y two को माइनस ए माइनस बी। इनका हमने यहाँ पे मान रखा वर्गमूल माइनस ए माइनस ए का वर्ग जमा माइनस बी माइनस बी का वर्ग, जो हमें प्राप्त हुआ वर्गमूल माइनस दो ए का वर्ग जमा माइनस दो बी का वर्ग। इसको हल करने पर हमें वर्गमूल चार ए का वर्ग जमा चार बी का वर्ग मिला और वर्गमूल चार उभयनिष्ठ है, इसलिए ए का वर्ग जमा बी का वर्ग, और दो हम बाहर निकाल सकते हैं क्योंकि चार को दो गुना दो लिख सकते हैं, और दो वर्गमूल ए का वर्ग जमा बी का वर्ग हमारे पास ये इसकी दूरी आ गई और इसको हम इकाई में लिख देते हैं। आइए अब अगला प्रश्न हल करते हैं। निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु एक पाँच, दो तीन और माइनस दो माइनस ग्यारह संरेखी हैं। हम मान लेते हैं ए बिंदु एक पाँच को और बी बिंदु दो तीन और सी बिंदु माइनस दो माइनस ग्यारह। हम इसमें देखेंगे कि अगर ये तीनों बिंदु एक रेखा पर हैं तो ये ए, ये बी और ये सी, इसका मतलब अगर A B plus B C बराबर होगा ए सी, तब तो ये बिंदु संरेखी होंगे, वरना नहीं। आइए हम पहले ए बी निकालते हैं। हमारे पास दूरी सूत्र है, उसकी मदद से हम देखेंगे दो माइनस एक का वर्ग जमा तीन माइनस पाँच का वर्ग, ये हुआ एक का वर्ग जमा माइनस दो का वर्ग और एक प्लस चार ये बराबर हुआ वर्गमूल पाँच के। अब हम देखते हैं बी सी, बी सी में माइनस दो माइनस दो का वर्ग जमा माइनस ग्यारह माइनस तीन का वर्ग। ये हल करके हमें प्राप्त होगा माइनस चार का वर्ग है सोलह और यहाँ है माइनस चौदह, तो इसको हम लिखेंगे एक सौ छियानवे। एक सौ छियानवे में सोलह हम जोड़ लेंगे तो हमें प्राप्त होगा वर्गमूल दो सौ बारह। अब हमें ज्ञात करना है ए सी, क्योंकि A B plus B C को हमें ए सी के बराबर है या नहीं चेक करना है। तो ए सी निकाल लेते हैं। माइनस दो माइनस एक का वर्ग जमा माइनस ग्यारह माइनस पाँच का वर्ग माइनस तीन का वर्ग जमा माइनस सोलह का वर्ग। ये है नौ प्लस दो सौ छप्पन और ये हम जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा दो सौ पैंसठ। अब चेक करिए, क्या A B plus B C A C के बराबर है? बिल्कुल नहीं। A B plus B C A C के बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि आप देखिए वर्गमूल पाँच और वर्गमूल दो सौ बारह को अगर हम जोड़ेंगे तो वो दो सौ पैंसठ नहीं आएगा, इसलिए ये बिंदु संरेखी नहीं है। समझ में आया बच्चों? चलिए अब अगला प्रश्न करते हैं। जांच कीजिए कि क्या बिंदु पाँच माइनस दो, छः चार और सात माइनस दो एक समद्विबाहु त्रिभुज है। इसके लिए हम मान लेते हैं कि ए बिंदु पाँच माइनस दो है और बी बिंदु छः चार और सी बिंदु सात माइनस दो। अब इनकी हम लंबाई निकालेंगे दूरी सूत्र से। पहले हम ए बी निकाल लेते हैं। ये हो गया छः माइनस पाँच का वर्ग जमा चार माइनस माइनस दो, तो इसलिए ये हो गया प्लस, और इसको हल करके हम प्राप्त करते हैं एक का वर्ग जमा छः का वर्ग। तो ये तो आप जानते हो छः का वर्ग होता है छत्तीस और एक जोड़ दिया तो ये हो गया सैंतीस।
तो ए बी हमें आ गया वर्गमूल सैंतीस। अब हम निकालेंगे बी सी। बी सी में सात माइनस छः का वर्ग जमा माइनस दो माइनस चार का वर्ग, ये हो गया एक का वर्ग जमा माइनस छः का वर्ग, तो हम इसको छत्तीस ले लेते हैं। छत्तीस और एक हो गया सैंतीस। अब आपने देखा ए बी और बी सी दोनों बराबर आ गए। अब हम ए सी भी चेक कर लेते हैं। सात माइनस पाँच का वर्ग जमा माइनस दो माइनस माइनस दो, तो ये हो गया प्लस दो का वर्ग, ये हो गया दो का वर्ग जमा शून्य का वर्ग। इसका मतलब वर्गमूल चार जो है दो इकाई के बराबर। अब आप देखिए आपको ए बी और बी सी बराबर आ गए, तो हम ये कह सकते हैं कि ये बिंदु समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए बच्चों अगला प्रश्न करते हैं। निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार यदि कोई है तो बताइए तथा अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। हमारे पास बिंदु हैं माइनस एक माइनस दो, एक शून्य, माइनस एक दो, माइनस तीन शून्य। हमने इनको ए बी सी और डी के रूप में मान लिया है और दूरी सूत्र द्वारा हम ए बी निकालेंगे पहले, तो वर्गमूल x two minus x one का वर्ग जमा y two minus y one का वर्ग, ये हमारे पास दूरी सूत्र है और इसकी सहायता से हमने इसमें मान रखे। एक माइनस माइनस एक का वर्ग जमा शून्य माइनस माइनस दो का वर्ग, इसको हल किया, एक प्लस एक हो गया दो का वर्ग यानी चार, और यहाँ भी दो का वर्ग हो गया चार। इस प्रकार वर्गमूल चार प्लस चार हुआ आठ, जिसको हम लिख पाते हैं दो वर्गमूल दो। ठीक है, आइए अब हम बीसी निकालते हैं। वर्गमूल एक्स तीन माइनस एक्स दो का वर्ग जमा वाई तीन माइनस वाई दो का वर्ग, इसको हम लिख पाएंगे वर्गमूल माइनस एक माइनस एक का वर्ग जमा दो माइनस शून्य का वर्ग। माइनस एक माइनस एक कितना हुआ, माइनस दो, इसका वर्ग प्लस दो का वर्ग, और इसको हल करके हम प्राप्त करते हैं वर्गमूल चार प्लस चार जो वर्गमूल आठ के बराबर है, और इसको हम दो वर्गमूल दो लिख पाएंगे। अब हम सी डी निकालते हैं। वर्गमूल एक्स चार माइनस एक्स तीन का वर्ग जमा वाई चार माइनस वाई तीन का वर्ग।
वर्गमूल माइनस तीन माइनस माइनस एक का वर्ग जमा शून्य माइनस दो का वर्ग। इसको हल किया हमने माइनस तीन प्लस एक का वर्ग प्लस माइनस दो का वर्ग, ये सब वर्गमूल के अंदर है और ये हमें निकला वर्गमूल माइनस दो का वर्ग जमा दो का वर्ग। ये आ गया फिर हमारे पास वर्गमूल चार प्लस चार जो बराबर है वर्गमूल आठ के बराबर, जिसको हम लिख पाएंगे दो वर्गमूल दो। इस प्रकार आपने देखा सारी भुजाएं हमारी दो वर्गमूल दो के बराबर आ रही हैं। एडी देख लेते हैं, वर्गमूल एक्स चार माइनस एक्स तीन का वर्ग जमा वाई चार माइनस वाई तीन का वर्ग, वर्गमूल माइनस तीन माइनस माइनस एक का वर्ग जमा शून्य माइनस दो का वर्ग, माइनस तीन जमा एक का वर्ग प्लस दो का वर्ग, इसका हम वर्गमूल निकालेंगे, वर्गमूल माइनस दो का वर्ग जमा दो का वर्ग जो बराबर होगा वर्गमूल चार प्लस चार बराबर है वर्गमूल आठ, जिसको हम लिख पाएंगे दो वर्गमूल दो। इस प्रकार बच्चों हमने देखा कि चारों भुजाएं हमारी बराबर आई हैं। इसको हम समझ लेते हैं। चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर हैं, अतः यह एक समचतुर्भुज अथवा एक वर्ग हो सकता है। ठीक है, इसलिए विकर्णों की लंबाई ज्ञात करके इस तथ्य को स्पष्ट किया जा सकता है। पहले हम AC निकालते हैं। AC बराबर है वर्गमूल एक माइनस माइनस एक का वर्ग जमा दो माइनस माइनस दो का वर्ग, जिसको हम लिख पाएंगे वर्गमूल शून्य जमा सोलह जो होगा चार के बराबर। इसी प्रकार हम BD निकाल लेते हैं, बराबर है वर्गमूल माइनस तीन माइनस एक का वर्ग जमा शून्य माइनस शून्य का वर्ग, वो बराबर हुआ वर्गमूल सोलह के, जिसके मान आया चार। इस प्रकार हम देख रहे हैं दोनों विकर्णों की लंबाई भी बराबर है। यहाँ ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए तथा ए सी बराबर बी डी है, अतः ए बी सी डी एक वर्ग है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न छः, एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो दो माइनस पाँच और माइनस दो नौ से समदूरस्थ हैं। माना पी एक्स शून्य एक बिंदु एक्स अक्ष पर है, ऐसे ही लगता है ना एक बिंदु एक्स अक्ष पे, तो पी ए बराबर पी बी हमें लेना है। आप देखिए यहाँ पे हम इसको पी ले लेते हैं और ये हमारा बिंदु हुआ एक्स शून्य और इसको ए और यहाँ बी। ए हमने लिया दो माइनस पाँच और बी को लिया माइनस दो नौ।
पी ए बराबर पी बी। अब दूरी सूत्र से पी ए बराबर होगा वर्गमूल दो माइनस एक्स का वर्ग जमा माइनस पाँच माइनस शून्य का वर्ग, और पी बी हुआ वर्गमूल माइनस दो माइनस एक्स का वर्ग जमा नौ माइनस शून्य का वर्ग। हमें इन दोनों को बराबर रखना है, तो हमने यहाँ बराबर रखा और दोनों तरफ हमने वर्ग कर दिया, तभी हम इसको हल कर पाएंगे। तो हल करने के समय हमने जब इसका वर्ग किया, हमें प्राप्त हुआ दो माइनस एक्स का वर्ग, जिसको हम लिख पाएंगे चार जमा एक्स का वर्ग माइनस चार एक्स प्लस माइनस पाँच का वर्ग हुआ पच्चीस बराबर है, ये हुआ चार जमा एक्स की वर्ग प्लस चार एक्स प्लस इक्यासी। यहाँ पे आप देखिए एक्स का वर्ग एक्स का वर्ग कैंसिल हो गया और हमारे पास बचा माइनस चार एक्स प्लस पच्चीस और नौ कितना हुआ उनतीस बराबर है चार एक्स प्लस पिचासी, इक्यासी और चार पिचासी, और इस प्रकार माइनस आठ एक्स बराबर है पिचासी माइनस उनतीस, जो आया छप्पन। तो x बराबर हुआ माइनस सात और इस प्रकार हमें बिंदु जो x अक्ष पर है उसका मान आया माइनस सात शून्य। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न संख्या सात, y का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P दो माइनस तीन और Q दस वाई के बीच की दूरी दस मात्रक है। देखिए ये P है और ये Q है और इसकी दूरी दस मात्रक है। P हमारे पास है दो माइनस तीन और Q है दस वाई। माना x1 y1 बराबर है P दो माइनस तीन और x2 y2 बराबर है Q दस वाई। अब हमें दूरी सूत्र से PQ को हम लिख पाएंगे वर्गमूल x2 minus x one का वर्ग जमा y2 minus y one का वर्ग। वर्गमूल 10 माइनस दो, हमने इनकी मान रखे, 10 माइनस दो का वर्ग जमा y plus तीन का वर्ग। 10 माइनस दो हुआ आठ, आठ का वर्ग जमा y का वर्ग जमा नौ जमा छः वाई, और यहाँ पर हमने दूरी इसकी रख दी दस। अब यहाँ पे इसमें हल करने के लिए हमें वर्ग करना पड़ेगा, तो दोनों तरफ वर्ग करने से हमें प्राप्त होगा दस का वर्ग है सौ बराबर है आठ का वर्ग हुआ चौंसठ प्लस नौ प्लस वाई का वर्ग प्लस छः वाई।
अब इसमें चौंसठ और नौ कितना है? तिहत्तर। तिहत्तर को हम सौ में से घटा देंगे। सौ माइनस तिहत्तर बराबर हुआ y का वर्ग जमा छः वाई। आइए अब इसको हल करते हैं। Y का वर्ग जमा छः वाई माइनस सत्ताईस बराबर है शून्य। हम इसको नौ वाई माइनस तीन वाई लिखेंगे। Y का वर्ग जमा नौ वाई माइनस तीन वाई माइनस सत्ताईस बराबर है शून्य। यहाँ देखिए क्या उभयनिष्ठ है y, तो y प्लस नौ अंदर आया ब्रैकेट में, माइनस तीन वाई प्लस नौ बराबर है शून्य। इस प्रकार हमारे पास y प्लस नौ गुना y माइनस तीन बराबर आया शून्य के, जिसको हम y माइनस तीन बराबर शून्य लिखेंगे तो y का मान आएगा तीन और y प्लस नौ को शून्य के बराबर लिखेंगे तो y का मान आएगा माइनस नौ। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यदि Q शून्य एक बिंदुओं P पाँच माइनस तीन और R x छः से समदूरस्थ हैं तो x के मान ज्ञात कीजिए। दूरियां QR और PR भी ज्ञात कीजिए। इस प्रकार ले लेते हैं हम। ये Q बिंदु है शून्य एक और ये P है और ये R है। P हमें दिया हुआ है पाँच माइनस तीन और R है x छः। तो PQ बराबर RQ हमें लिखना है और निकालना है वर्गमूल पाँच माइनस शून्य का वर्ग जमा माइनस तीन माइनस एक का वर्ग और आर क्यू है वर्गमूल x माइनस शून्य का वर्ग जमा छः माइनस एक का वर्ग। ये देखिए ये। और अब दोनों तरफ वर्ग करने पर हम इसको और सरल कर लेते हैं। पाँच का वर्ग है पच्चीस माइनस चार का वर्ग है सोलह बराबर हुआ x का वर्ग प्लस पाँच का वर्ग। अब देखिए यहाँ पर हमें पच्चीस दोनों तरफ है तो हम इसको काट देते हैं। हमें प्राप्त हुआ x का वर्ग बराबर सोलह और x बराबर आया प्लस माइनस चार। तो क्यू आर हम निकाल लेंगे अब x का मान चार रखकर वर्गमूल चार माइनस शून्य का वर्ग जमा छः माइनस एक का वर्ग, जो आएगा वर्गमूल चार का वर्ग जमा पाँच का वर्ग। आइए आगे हल कर लेते हैं।
क्यू आर बराबर हुआ वर्गमूल सोलह प्लस पच्चीस, जो आया वर्गमूल इकतालीस के बराबर, ठीक है। और अब हमें निकालना है पी आर, तो पी आर बराबर है वर्गमूल x माइनस पाँच का वर्ग जमा छः प्लस तीन का वर्ग, वर्गमूल x की घात दो प्लस पच्चीस माइनस दस एक्स प्लस नौ का वर्ग। आप देखिए यहाँ पे वर्गमूल x की घात दो प्लस इक्यासी प्लस पच्चीस माइनस दस एक्स। अब यहाँ पर हमने x का मान चार रखा तो हमें क्या मिला, वर्गमूल चार का वर्ग प्लस एक सौ छः माइनस चालीस। अब यहाँ पे हम चार का वर्ग हो गया सोलह और एक सौ छः को जोड़ देते हैं, कितना आएगा एक सौ बाईस। इसमें से चालीस को घटा देते हैं तो हमारे पास आया बयासी। इस प्रकार पी आर का मान आ गया वर्गमूल बयासी इकाई। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। X और y में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु एक्स वाई बिंदुओं तीन एक्स, तीन छः और माइनस तीन चार से समदूरस्थ हों। माना पी एक्स वाई ए तीन छः और बी माइनस तीन चार। ये P हमारे पास एक्स वाई है और इसको हमने A माना तीन छः और B है माइनस तीन चार। पी ए बराबर पी बी हम रखेंगे और वर्गमूल तीन माइनस एक्स, देखिए तीन माइनस एक्स का वर्ग जमा छः माइनस वाई का वर्ग बराबर होगा वर्गमूल माइनस तीन माइनस एक्स का वर्ग जमा चार माइनस वाई का वर्ग। अब दोनों तरफ वर्ग करने पर हमें प्राप्त होगा नौ प्लस एक्स का वर्ग माइनस छः एक्स प्लस छत्तीस प्लस वाई का वर्ग माइनस बारह वाई बराबर है नौ प्लस एक्स का वर्ग प्लस छः एक्स प्लस सोलह प्लस वाई का वर्ग माइनस आठ वाई। अब यहाँ पे आप देखिए x का वर्ग दोनों तरफ कैंसिल हो जाएगा, y का वर्ग भी कैंसिल हो जाएगा। आपके पास क्या बचा, माइनस छः और इधर से छः एक्स इधर ले आएंगे तो माइनस छः एक्स आ जाएगा। इसी प्रकार माइनस बारह वाई और यहाँ से माइनस आठ वाई लाएंगे तो प्लस आठ वाई आ जाएगा, प्लस छत्तीस माइनस सोलह बराबर है शून्य।
अब माइनस छः माइनस छः हो गया माइनस बारह एक्स माइनस चार वाई प्लस ये हो गया बीस बराबर है शून्य। तो इस प्रकार इन सब के साइन हम बदल देंगे और सरल करके लिखेंगे बारह एक्स प्लस चार वाई माइनस बीस बराबर शून्य। यहाँ भी आप देख रहे हो कि चार हम उभयनिष्ठ है, निकाल सकते हैं। चार से हम पूरी समीकरण को विभाजित करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? तीन एक्स प्लस वाई माइनस पाँच बराबर शून्य या तीन एक्स प्लस वाई बराबर पाँच। ठीक है बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से, अभ्यास करिएगा। ठीक है, आइए अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। बिंदु P दो तीन की x अक्ष से दूरी है, ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है एक और डी ऑप्शन है पाँच। प्रश्न दो, बिंदुओं ए शून्य छः और बी शून्य माइनस दो के बीच की दूरी है ए छः, बी आठ, सी चार और डी दो। अगला प्रश्न, बिंदु P minus छः आठ की मूल बिंदु से दूरी है ए आठ, बी दो वर्गमूल दो, सी दस और डी छः। अगला प्रश्न, ए का मान ज्ञात कीजिए यदि बिंदुओं ए माइनस तीन माइनस चौदह और बी ए माइनस पाँच के बीच की दूरी नौ इकाई है। अगला प्रश्न है, क्या बिंदु तीन दो माइनस दो माइनस तीन और दो तीन एक त्रिभुज बनाते हैं? यदि हाँ तो बताइए कि किस प्रकार का त्रिभुज बनता है। आइए अब सारांश देख लेते हैं। आज आपने निम्नलिखित तथ्यों का अध्ययन किया है। P x one Y one और Q x two y two के बीच की दूरी को हम लिखते हैं वर्गमूल x two minus x one का वर्ग जमा y two minus y one का वर्ग है। हम पी क्यू को ऐसे भी लिख सकते हैं, वर्गमूल x one minus x two का वर्ग जमा y one minus y two का वर्ग। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है क्योंकि वर्ग है इसलिए साइन का फर्क नहीं पड़ता। बिंदु पी एक्स वाई की मूल बिंदु से दूरी वर्गमूल x की वर्ग प्लस वाई के वर्ग होती है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आज आपको ये पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।